क्या आप आपके घर में एक एसी मेड रखना चाहेंगे जो सब्जे काटने से चाहता इंसान काटने में माहिर हो यू आर मीस सर्भेंट ये एक रोमांटिक कोमेडी और स्लाइस अफ लाइफ चॉर्णर का आनिमी है मुझी तो इसका फॉस्ट एपिसोड मज़ेदर लगा उमीद है कि आपको भी ये पसंद आएगा सुरुवात में हम एक मेड को ट्रेन से उतर के कही जाते हुई देखते हैं दूसरे तरफ हम एक आलसी लड़के को भी देखते हैं जिसका घर कच्रे से भरा हुआ है वो उटकर नीचे हाते टाइम डोरबेल का साउंड सुनता है तो वो पूरा नीचे हाके स्क्रीन पे देखता है वो स्क्रीन पे एक मेड को देखता है जो उसे कहती है बीन बुलाया आने के लिए माफे चाहूंगी पर क्या आप मुझे आपके घर में नौकरानी बनने का काम देंगे वो लड़का मन में कहता है अच्छानक एक तिन मेरे घर एक मेड काम मागने आई लड़के का नाम ही तो इसी योकोया है फिलहाल वो उस मेड को उसके घर के अंदर आने देता है और कहता है अम सौरी मेरे प्यारेंट्स यहां नहीं है तो ये जगह एक कुड़ादान बन चुका है वो क्या तुम कुछ पीना पसंद करोगी फ्रीज के पास आकर वो सोचता है मैंने पीना कुछ सोची ही उसे अंदर आने दिया पर क्या वो यहां सच में काम डुणने आई है वो मुझे स्क्याम करने या चीजे बिछने की कोसिस तो नहीं करेगी ना साइध मुझे उसे कुछ सवाल पुछ के बाहर भेचते ना चाहिए वो उसे पुछता है तुमें एक नाकरानी हो तो पहले तुम जिस जगा पर काम करती थी मेंलनी तुम बहां किस तरह के काम करती थी वो मेड कहती है उन धोके बाजों का हत्या करती थी जो मेरे मास्टर के खिलाब होते थे मेरे मास्टर नहीं मुझे इस जगा पर भेजा है ही तो इसी कहता है ये एक जोग था ना वो मेड ऐसा एक्सप्रेशन देती है जिसे उसे पता भी नहीं कि जोग क्या होता है ही तो इसी डड़ जाता है और मन में कहता है इसी तो जल्दी घर से बाहर भेशते ना चाहिए वो उसे पुछता है तुमने कहा तुम्हारे मास्टर ने तुम्हें यहां भेजा है क्या उनका हमारे परिवार के साथ कुछ कनेक्सन है वो मेड कहती है तुम उस औरत का पोता हो जो करीबों को लूटके अपनी संपती बढ़ाती थी मेरे मास्टर की कानूनी बेटे के पत्नी के कजिन का दूसरा बेटा ही तो इसी कहता है इसका मत होते हैं तुम किसमे खासो यह सुनके वो मेड एक पेड़ के सामने आती है और ब्यक्लिक मारते हुए अपनी सारी चैप को जानता हूं सोरी में तुम्हें काम पे नहीं रख सकता वो मेड उससे माफि मांंग कर यहां से चली जाती है, ही तो इसी कुछ नोटिस करता है वो मेर्ट ट्रेण लाइन क्रोस करने के लिए खड़े होकर यह सुछती है कि वो अभी कहां जाएगी ट्रेण के चश्ट जाने के बाद वो इसे क्रोस करने वाली थी ही तो इसी उसे बुलाते हुए कहता है मिस सर्भेंट आप ये भूल गई हो वो उसे उसकी पेल रिटन करने आ रहा था अचानक एक ट्रॉक उसके सामने आ जाता है वो अपने अंतिम संसकर के बस करीबी था लेकिन वो मेड उसे बचा लेती है हितो इसी कहता है मिस सर्भेंट क्या तुम ठीक हो सुक्रिया वो मेड कहती है माप की जिये का मैंने पहले कभी किसी की जान नहीं बचाई थी उसका दिल तेजी से धड़क रहा था हितो इसी उसे उसकी बेल देता है और वो यहां से जाने लगती है पर पता नहीं कि वो हितो इसी उसे बुलाता है और कहता है मिस सर्भेंट मुझे कोई चाहिए जो मुझे सफाई में मदद कर सके गर आकर वो मेड हितो इसी को अपने सारी हत्यार दिखाती है और कहती है मैं इन सबसे बहुत आसानी से किसी की भी जान ले सकती हूँ हितो इसी कहता है आरे आरे रुक जाओ मैं चाहता हूँ कि तुम सफाई करो वो मेड कहती है सफाई हाँ मुझे अच्छे से सफाई करना आता है ये तो ऐसी कहता है, मैं किसी को मार कर साप करने के बारे में नहीं कह रहा हूँ, देखो ये घर कितना गंदा है, क्या तुम इसे साप करूगी? साथ ही, क्या तुम कपड़े धोने जैसे दूसरे काम भी करना चाहोगी? मुझे कोई घर का ख्याल रखने वाला चाहिए, वो मन में कहता है, उसने मेरी जान बचाई है, तो साइद वो कोई बुरी इंसान नहीं है, मेड पूछती है, मैं घर के काम करूँगी, तो क्या आप पूछती है, फिर पूइक निंजा की तरह जंप मार के सही से लैंड करती है, और माफी मांगती है, इसके बाद वो बाल्टी आके उसके सर पे पड़ती है, हितो योसी समझ जाता है कि ये के एसी मेरी है, जिसे घर के काम नहीं आते है, मेरी कहती है, अब आप मुझे काम से निकाल देंगे न, हितो योसी उसके सर से बाल्टी उठाता है, और कहता है, वेल, मैंने ही तुम्हें एसा काम दिया है, जिससे तुम अंजान हो, वो उसके सर पे एक टावल रखता है, और कहता है, सिकने में जादा दिर नहीं हुआ है, चलो साथ में सफाई करे, दोनों अभी ये करने के लिए मोटिवेशन नहीं मिला था, तुम्हारे मदद के लिए सुक्रिया, आरे बहुत समय हो चुका है, मुझे अभी भूक लगी है, क्या तुम खाना बनाओगी, मेरे पास आज के डिनर के लिए एक आइडिया है, तुम पहले नहा कराओ, वो मेड नहाने जाती है, हितोईसी मन में सुचता है, अभी मेरे प्यारेंट्स घर पर नहीं है, और मैं समर्भय किसन को इंजे कर रहा हूँ, पर अभी में हमेशा से ज़्यादा नर्भस फिल कर रहा हूँ, क्योंकि एक मेड अचानक आ गई, जो आसासिन का काम करती है, अभी में क्या करू अगर वो क्यारलेसली एक टावल पे इनके बाहर आएगी तो, पर वो मेड अपनी फूली उनिपरम के साथ बाहर आती है, ये देखकर हितोईसी मन में कहता है, हाई रे मेरे डुपती जवानी, मेड सबजी कटने की तयारी करती है, हितोईसी कहता है, खुद को फोर्स मत करो, मेड कहती है, चाकू के साथ काम करने में मैं हर किसी से बेटर हूँ, वो उस पतागोबी को उच्छालती है, और एक निंचा की तरहा उसे तुरंद काड़ देती है, हितोईसी कहता है, हम आज मिसोसूप और तोंकासू को साइड डिस के हिसाब से बनाएंगे, क्या तुम्हे पता है, तोंकासू क्या है, मेड कहती है, मुझे लगता है, मैंने इसा कुछ खाई थी, क्योंकि मैं टेस्ट के बारे में चाता सोचती नहीं हूँ, तो पता नहीं है, हितो यसी कहता है, तुम ये तोंकासू ट्राइ करूगी, तो तुम्हारा पुरा दुनिया ही बदल आएका, ये 60 साल पहले स्टेबलिस हुआ था, कातसूदा साइट डिस्ट टूर, सुभा सुभा मिस्टर और मिसेस कातसूदा इन्हें बहुत साब्धान इसे बनाते हैं, पता चला है कि कई फेमोस सेलिब्रेटिस भी इन्हें टेस्ट करने आए थे, ये सब कहने के बाद वो दोनों के लिए इसे सौप कर लेता है, वो उस मेड से पुछता है, तुम्हारा नाम क्या है मिस सर्भेंट, वो मेड कहती है, मेरा नाम, मेरा कोई नाम नहीं है, इससे पहले मेरे मालिक मुझे जो बुलाते थे, मेरा वही नाम होता था, आप भी जो चाहे मुझे बो बुला ये मास्टर योकोया हितो योसी कहता है एसा है तो मैं अभी तुम्हें मिस सर्भेंट ही बुलाऊंगा और बाद में तुम्हारे लिए कोई नाम सोचूंगा मेडमन में कहती है अजीब है इससे पहले मुझे मेरे नाम की कोई परवा नहीं थी वो इस तुनकासु को टेस्ट कर मेरा रूम सेकेंड फ्लोर का लास्ट रूम है मिस सर्भेंट मैंने वहां ने वेटसिर्स और पिलो कवर्स रख दिये है कुछ गलत लगे तो मुझे बताना मेड़ा अपनी पास्ट के एक बात को याद करती है उस तिन वो खून से सनी हुई थी कोई उससे कहता है तुम पास कि वो मुझे कुछ ऐसा बुलाए जिसका मतलब कठोर थंड हो ही तो इसी उसे तुनकासो उस सौस के साथ खाने देता है वो मेड़ जब इसे सौस के साथ खाती है उसी ही सूपर डिलिस्यस लगता है आधी रात को ही तो इसी रोते हुए उड़ता है और केता है बहुत समय ब से थम जाता है उसे लगता है कि वो मेड किसी के हत्या्या वगेरा कुछ कर रही है रहता है के उसके चेहरे पर बॉर सौस को खाना देता है इस वार भी वो सॉस उसे सबसे बढ़या लगता है वो पुछती है मास्टर यह हो या क्या आपको कोई बुरा सपना आया था जब मैं इस सॉस को टेस्ट करने के लिए वेड से उठी मुझे आपके रोम से चिलाने का आवास सुनाई दिया मुझे लगा कि आपक मुझे से बात करना चाता है पर। उसे टेस्ट करती ही मैं उड़ गई यह सपना अलग था मुझे अक्सर मरने की अपने आते हैं किologी कविश कभी उनके कोडी में सेungने का मौका नहीं मिलेगा ये सुनके मेड केती है आप मेरी गोदी में सू सकते हैं हितोईसी पहुत सरमा जाता है और कहता है मैं अभी एक बच्चा नहीं हूँ उस मेड का मौन नेगेटिव होता जा रहा था तभी उस नेगेटिविटी को तोड़ते हुए हितोईसी उसके गोदी में ठीक है क्या अब आप सो सकते हैं मास्टर हितोईसी हितोईसी कहता है हाँ सुक्रिया तो ये कहानी है कि केसे एक अकेली बीचारी नौकरानी को एक परिबार मिला